हेलो दोस्तों, नमस्ते, welcome to mumma's art room. दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ घर पर ढोकले का प्रीमिक्स किस तरह से बनाना है वो बताने वाली हूँ। वैसे ये आप देख सकते हैं, एकदम जालीदार मुलायम ढोकला ये घर पर बने प्रीमिक्स से बनता है। सिर्फ ५मिनट में ये ढोकला जो है वो बनकर तैयार हो जाता है। आप चाहे तो इसे बच्चों को टिफ़िन में भी बना सकते हैं। एकदम जालीदार और सॉफ्ट ये बनता है। ये आप 2 से 3 महीने के लिए घर में स्टोर भी कर सकते हैं ताकि इंस्टेंट ढोकला आप कभी भी बना सके। तो चलिए दोस्तों, इस तरह से प्रीमिक्स बनाने के लिए हमें यहाँ पर चना दाल जो है वो लेनी है। ये कपड़े से पोंछ कर मैंने रख दी थी। तो यहाँ पर ये मेजरिंग कप से मैंने 4 कप चना दाल जो है वो ले ली है। और नाप कर अगर आप लेना चाहे तो 900 ग्राम आपको चना दाल जो है वो लेनी है। इसके बाद हमें चावल जो है वो लेने हैं। तो चावल आप पतले या मोटे किसी भी तरह के ले सकते हैं। चावल भी हमें कपड़े से पोंछ कर रख देने हैं। तो मैंने यहाँ पर थ्री एंड हाफ कप तक चावल जो है वो ले लिए हैं। आप नाप कर लेना चाहते हैं तो 750 ग्राम तक चावल आपको लेने हैं। इसके बाद दोस्तों हमें सफ़ेद उड़द दाल भी लेनी है। तो सफ़ेद उड़द दाल भी हमें कपड़े से पोंछ कर लेनी है। तो आधा कप से थोड़ा सा कम हमें इसे लेना है या फिर 125 ग्राम तक आप ले सकते हैं। तो तीनों चीज़ें यहाँ पर मिलाने के बाद हमें शक्कर लेनी है। तो शक्कर यहाँ पर हमें 1 कप को थोड़ी सी कम मतलब 200 ग्राम ले लेनी है। इसके बाद बेकिंग सोडा हमें लेना है। तो टाटा का बेकिंग सोडा मैंने यहाँ पर ले लिया है। 6 चम्मच मतलब 50 ग्राम तक सोडा हमें ले लेना है। इसके बाद नींबू पाउडर, साइट्रिक एसिड, तो ये भी 50 ग्राम तक ले लेना है। ये तीनों चीज़ें हमें पीस लेनी है। इस तरह से मैंने ये पीस ली है। ना ही हमें ज़्यादा दरदरा और ना ही ज़्यादा चिकना हमें पीसना है। तो इसके बाद हमें शक्कर जो है वो भी मिक्सी के जार में से पीस कर रख देनी है। साइट्रिक एसिड, नींबू सत, ये भी हमें मिक्सी के जार में से पीस कर रख देना है। तो ये दोनों चीज़ें पीसने के बाद हमें आटे में उसे मिला देना है। तो यहाँ पर साइट्रिक एसिड, बेकिंग सोडा और पिसी हुई शक्कर डाल देनी है। तो शक्कर के बाद हमें नमक लेना है 50 ग्राम तक, वो भी हमें इसमें ऐड कर देना है। तो ये सारी चीज़ें डालने के बाद आटा हमें अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि ये सारी चीज़ें उसमें मिल जाए। तो आप चाहे तो हाथों से आटा जो है वो अच्छे से मिक्स कर सकते हैं।
तो यहाँ पर ये मिक्स होने के बाद हमें एक छलनी लेकर ये सारा आटा एक बर्तन में छान लेना है ताकि और भी अच्छे से सारी चीज़ें मिल जाए और इसके लम्स जो है वो भी निकल जाए। तो आप देख सकते हैं बहुत ही फाइन आटा हमारा यहाँ पर छान कर हो चुका है। सारा आटा मैंने यहाँ पर छान लिया है और जो भी दरदरा आटा यहाँ पर बचा हुआ था वो हमें मिक्सी की जार से पीस लेना है और फिर से छान कर हम इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर दरदरा जो आटा बचा था वो भी मैंने मिक्सी की जार में से पीस कर इसमें मिला दिया है। तो ये आटा आप दो से चार महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं और कभी भी फटाफट ढोकला जो है वो बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक कटोरी आटा जो है वो ले लिया है। प्लेट में मैंने ग्रीसिंग कर दिया है और झट से हमारा ढोकला जो है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो एक कटोरी आटे के लिए उसी कटोरी से मैंने पानी जो है वो ले लिया है। तो एक कटोरी आटे के लिए एक कटोरी पानी यहाँ पर ले लिया है। थोड़ा पानी हमें डालते हुए इसे मिलाते जाना है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से एकदम फूला फूला सा आटा तुरंत बन गया है। तो पूरा एक कटोरी पानी मैंने यहाँ पर यूज़ कर लिया है। तो ग्रीसिंग प्लेट में हमें इसे डालकर स्टीमर में रख देना है और सात मिनट के लिए हमें इसे स्टीम कर देना है हाई फ्लेम पर। तो मैंने हाई फ्लेम पर इसे सात मिनट के लिए स्टीम कर दिया था। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। ठंडा होने के बाद इस तरह से इसके स्लाइसेस हमें कर देने हैं। तो एकदम बन गया ना झटपट सा ढोकला। तो आप ये टिफ़िन में बच्चे बहुत ही चाव से खाते हैं और सुबह की भागा दौड़ में हम फटाफट इसे बना सकते हैं। या कोई भी गेस्ट आए तो आप उसे भी फटाफट ये बनाकर सर्व कर सकते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही जालीदार और एकदम मुलायम सॉफ्ट ढोकला जो है यहाँ पर बनकर तैयार हो गया है। तो यहाँ पर छोंक देने के लिए कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया था, एक से डेढ़ टेबलस्पून तक। उसमें सरसों, दो मिर्च और करी पत्ता, थोड़ी सी पीसी हुई शक्कर, थोड़ा सा नींबू और थोड़ा पानी डालकर ये छोंक हम ढोकले पर डाल सकते हैं। आप चाहे तो बिना पानी का भी छोंक जो है वो लगा सकते हैं।
दोस्तों, वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए। Thank you for watching my video.